असलाम अलेकूम दोस्तो रूही के किचन में आप सब का स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं कचा अलू यह मैंने एक बतन ले लिया है उसमें हम कुछ हमने अलू अच्छे से वाश कर लिया है अब हम इसको इसमें डाल देते हैं और हम इसमें पानी डाल देते हैं इसमें हम थोड़ा सा नमक एट करेंगे और इसको बॉइल करने के लिए रख देंगे лишь को बोल कने के लिए दसमिनाट के लिए रख देते हैं I will हमारे चे से बॉल हो रहा है जब तक हम चटनी पीछ लेते हैं मैंने कुछ में ले लिए हैं लसण दे लिए है और हरा धनिया अब हम सकी चटनी पीछ लेंगे चटनी हमारी पीज गई है अब हम आलू देख लेते हैं आलू हमारा अच्छे से बॉयल हो गया है अब हम इसको बाहर निकालते हैं और छेलते हैं कचा अलू बॉयल कर लिया है अब हम कचा अलू बनाने के लिए इसको ऐसे स्लाइस में कट कर लेंगे अब हम इसमें आट कर देंगे थोड़ा सा मिर्चा पाउडर आप जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से रख सकते हैं और हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक स्वाथकेर हिसाब से और हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला हमने ये हरे धन्य की चटनी पीस से रख है हम इसको थोड़ा सा अड़ कर देंगे इसमें और हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा देना हरे दिन्य से हम इसको गार्लिश कर देंगे ये देखिये और ये देखिये कचालू रेडी है आप इसको पीस नमक कमन करें तो ये जरूर ट्राइ करिएगा अगर चालू देखते ही मेरे मूँ में तो भर भर के पानी आ रहा है अगर आपके मूँ में भी आ रहा है तो आप आईए हमारे साथ इंजॉय करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए अल्ला हाफिज